Market wizard section बत्तीस। तो आपके और दूसरे ट्रेंड-फॉलोइंग मैनेजर्स के बीच एक इम्पॉर्टन्ट अंतर यह है कि आपने यह डिफाइन करने का एक तरीका डेवलप कर लिया है कि कब नहीं खेलना है। किसी भी पोजीशन या खेल में आप किसी भी खिलाड़ी के लिए पोजीशन प्रॉफिट को डिफाइन कर सकते हैं, यहां तक कि सबसे कमजोर खिलाड़ी के लिए भी। ट्रेडिंग में आप खिलाड़ियों की तीन श्रेणियों को डिफाइन कर सकते हैं: ट्रेड, फ्लोर और स्पेक्यूलेटर्स। ट्रेडिंग में सर्वोत्तम प्रोडक्ट ज्ञान और पोजीशन से बाहर निकलने के सर्वोत्तम तरीके हैं। फॉर एग्जाम्पल, यदि वे फ्यूचर्स market में बुरी पोजीशन में फंस जाते हैं तो वे कैश market में अपने रिस्क की भरपाई कर सकते हैं। फ्लोर को गति का प्रॉफिट मिलता है। आप कभी भी मंजिल से तेज नहीं हो सकते। हालांकि स्पेक्यूलेटर्स के पास प्रोडक्ट का ज्ञान या गति नहीं है, लेकिन उसे खेलने की जरूरत नहीं होने का फायदा है। स्पेक्यूलेटर्स केवल तभी दांव लगाना चुन सकता है जब हालात उनके पक्ष में हो। यह एक इम्पोर्टेंट पोजिशनल प्रॉफिट है। आपने पहले उल्लेख किया था कि आपने market में ट्रेडिंग बंद करने के संकेत के रूप में बढ़ी हुई वॉलेटिलिटी का उपयोग किया था। आप अपने वॉलेटिलिटी फिल्टर को निर्धारित करने के लिए कितने दिनों के पिछले डेटा का उपयोग करते हैं? कहीं भी दस से सौ दिन तक। जब आप दस से सौ कहते हैं तो क्या आप जानबूझकर अस्पष्ट होने की कोशिश कर रहे हैं या आपका मतलब है कि आप उस लिमिट के भीतर विभिन्न टाइम लिमिट्स का उपयोग करते हैं? हम उस लिमिट में अलग अलग टाइम विंडो देखते हैं। मैं आपके एक परसेंट स्टॉप लॉस रूल के आर्ग्यू को पूरी तरह से समझता हूं। हालांकि मेरा एक क्वेश्चन यह है, एक बार जब आपको सिस्टम द्वारा अगेंस्ट संकेत दिए बिना किसी पोजीशन से बाहर कर दिया जाता है, यदि market अपनी मूल डायरेक्शन में उलट जाता है तो आपको ट्रेडिंग में वापस लाने का क्या कारण है? क्या यह संभव नहीं है कि आपको मध्यम प्राइस रिएक्शन पर रोक दिया जाए और फिर बाद में कोई बड़ा कदम उठाने से चूक जाए? यदि market नई ऊंचाई बनाता है तो हम वापस आ जाते हैं, लेकिन मान लीजिए कि market एक विस्तृत ट्रेडिंग रेंज में चला जाता है, तो क्या आपको रोके जाने और नई ऊंचाई पर पोजीशन में फिर से एंटर करने के बीच लगातार मार नहीं झेलनी पड़ेगी? ऐसा होता है, लेकिन प्रॉब्लम बनने के लिए सफिशिएंट नहीं है। रिस्क के प्रति आपके मन में इनक्रेडिबल रूप से गहरा सम्मान है। क्या आपके ट्रेडिंग करियर में कोई इंडिविजुअल घटनाएं थी जिन्होंने आपको उस अप्रोच से प्रेरित किया? जब मैं पहली बार कमोडिटीज में शामिल हुआ तो मैंने देखा कि यदि आपने सितंबर में पार्क वैली खरीदी और उन्हें जुलाई से पहले बेच दिया तो आपने लगभग हमेशा प्रॉफिट कमाया। इसलिए मैंने दोस्तों के एक ग्रुप के साथ एक फंड बनाया और इस ट्रेडिंग में लग गया।
इसने काम किया, मैंने पैसे दोगुने कर दिए। मुझे एक जीनियस कंसर्न जैसा महसूस हुआ। उस टाइम मेरा एक दोस्त था जो कॉर्न market पर नज़र रखता था। मैं कॉर्न के बारे में कुछ नहीं जानता था, मैं केवल पोर्क वैलीज के बारे में जानता था। उन्होंने मुझसे नई फसल का मक्का खरीदने और पुरानी फसल सेलिंग के बारे में बात की। चूंकि यह एक अपेक्षाकृत सुरक्षित ट्रेडिंग माना जाता है, इसमें मैं एक कॉन्ट्रैक्ट महीने में अपनी लॉन्ग पोजीशन को दूसरे महीने में छोटी पोजीशन के साथ ऑफसेट कर सकता था। मैं वास्तव में लोड हो गया। इसके तुरंत बाद गवर्नमेंट ने एक आश्चर्यजनक फसल अनुमान जारी किया। जवाब में जिस महीने में लॉन्ग था वह लिमिट डाउन हो गया और जिस महीने में शॉर्ट था वह लिमिट अप हो गया। मैं इतनी निराशा में था कि मुझे याद है कि मैं सीढ़ियों की ओर चला गया और सचमुच अपने घुटनों पर बैठ गया और जोर से कहा, प्रिय भगवान, मुझे परवाह नहीं है कि मैं कितना खो देता हूँ, लेकिन कृपया अकाउंट को बर्बाद न होने दें, इसे खर्चे में लिखना। मैं उस टाइम एक सोफिस्टिकेटेड इंटरनेशनल फर्म के लिए काम कर रहा था और जैसे ही मैं अपनी संभावित दलील दे रहा था, एक स्विस बैंकर सीढ़ी से नीचे उतरता हुआ आया। मुझे आज भी आश्चर्य है कि उसने मेरे बारे में क्या सोचा होगा। क्या मार्केट रिस्क पर ध्यान न देने के कारण कोई दूसरे पर्सनल दर्दनाक एक्सपीरियंस हुए? अपने लिए नहीं, बल्कि अपने फाइनेंशियल करियर के दौरान मैंने लगातार ऐसे दूसरे लोगों के एग्जाम्पल देखे हैं जिनके बारे में मैंने जाना है कि रिस्क का सम्मान न करने के कारण उन्हें लॉस उठाना पड़ा है। यदि आप रिस्क पर सीरियसनेस से अंदाजा नहीं लगाते हैं तो यह आपको ले डूबेगा। जब मैं बच्चा था और मुझे पहली मोटरसाइकिल मिली तो मेरा एक पुराना दोस्त था जो हमेशा झगड़ता रहता था। उन्होंने मुझसे कहा, लैरी, जब तुम मोटरसाइकिल पर हो तो कभी भी कार से बहस मत करो, तुम हार जाओगे। यही सबक ट्रेडिंग पर भी लागू होता है। यदि आप मार्केट के साथ बहस करते हैं तो आप हार जाएंगे। हंट ब्रदर्स इसका एक परफेक्ट एग्जाम्पल है। किसी ने एक बार मुझसे पूछा था, हंट्स कैसे हार सकते हैं, उनकी प्राइस तो बिलियंस में थी। मान लीजिए कि आपके पास एक अरब डॉलर है और आप बीस अरब डॉलर प्राइस की सिल्वर खरीदते हैं। मैं एग्जाम्पल के लिए ये आंकड़े बना रहा हूँ। आप बिल्कुल उसी रिस्क की पोजीशन में हैं जिसके पास एक हज़ार डॉलर वाला कंसर्न है और जिसके पास बीस हज़ार डॉलर प्राइस की सिल्वर है। मेरा एक अच्छा दोस्त है जिसने बहुत ही साधारण शुरुआत की थी। उनके पिता एक सफाई कर्मचारी थे। वैसे भी वह बहुत जीनियस कंसर्न है और वह ऑप्शन आर्बिट्रेज में पड़ गया। वह इसमें बहुत अच्छा था और उसने खूब पैसा कमाया। मुझे याद है कि मैं उसके द्वारा इंग्लैंड में खरीदी गई एक हवेली पर जाकर भी आया था।
खैर, वह एक महान आर्बिट्रेजर हो सकता है, लेकिन वह एक बुरा ट्रेडर निकला। उन्होंने एक ट्रेडिंग सिस्टम डेवलप की जिससे पैसा कमाया गया। एक दिन उन्होंने मुझसे कहा, मैं गोल्ड में सेलिंग का सिग्नल नहीं ले रहा हूं, यह मुझे ठीक नहीं लगता। इसके अलावा वैसे भी लगभग पचास परसेंट सिग्नल गलत होते हैं। न केवल उसने सेल सिग्नल नहीं लिया, बल्कि वास्तव में वह लॉन्ग तक चला। निश्चित रूप से market नीचे चला गया। मैंने उससे कहा, बाहर निकलो, लेकिन उसने जोर देकर कहा, market वापस आएगा। खैर, वह बाहर नहीं निकला और उसने हवेली और बाकी सब कुछ खो दिया। अब वह सड़क पर सैकड़ों दूसरे जर्जर घरों के साथ एक किराए के बक्से में रहता है। आज तक मुझे उसके एसेट का नाम याद है, बेवर्ली। वह अभी भी मेरे सबसे अच्छे दोस्तों में से एक है और उसके उस विशाल घर के खोने पर मुझ पर बहुत इमोशनल प्रभाव पड़ा। उसके पास यह था और उसने सब कुछ खो दिया, और यह सब केवल एक ट्रेडिंग के कारण। विडंबना यह है कि यदि उसने अपनी ट्रेडिंग सिस्टम का पालन किया होता तो उसने उस ट्रेडिंग से खूब पैसा कमाया होता। ऑप्शन market में एक लाख डॉलर। एक दिन मैंने उससे पूछा, तुमने यह कैसे किया? उन्होंने आंसर दिया, यह बहुत आसान है। मैं एक ऑप्शन खरीदता हूं और यदि यह ऊपर जाता है तो मैं इसमें रहता हूं, लेकिन यदि यह नीचे जाता है तो मैं तब तक बाहर नहीं निकलता जब तक कि मैं कम से कम संतुलित न हो जाऊं। मैंने उससे कहा, देखो, मैं जीविकोपार्जन के लिए ट्रेडिंग करता हूं और मैं तुम्हें बता सकता हूं कि यह स्ट्रेटजी लॉन्ग टाइम तक काम नहीं करने वाली है। उन्होंने कहा, लैरी, चिंता मत करो, इसे लॉन्ग टाइम तक काम करने की जरूरत नहीं है, बस जब तक मैं दस लाख डॉलर नहीं कमा लेता। मुझे मालूम है कि मैं क्या कर रहा हूं, मैं कभी भी लॉस नहीं उठाता। मैंने कहा, ठीक है, एज you wish. अपने अगले ट्रेडिंग में वह नब्बे हजार प्राइस के मेरिल लिंच ऑप्शन खरीदता है। केवल इस बार यह नीचे और नीचे और नीचे चला जाता है। लगभग एक महीने बाद मैंने उससे बात की और उसने मुझे बताया कि उस पर दस हजार डॉलर का कर्ज है। मैंने कहा, एक मिनट रुकें, आपके पास एक लाख डॉलर थे और आपने नब्बे हजार डॉलर के ऑप्शन खरीदे। इसके बाद भी आपके पास दस हजार डॉलर बचे रहेंगे, भले ही वे बेकार हो गए हों। आपको दस हजार डॉलर का लॉस कैसे हो सकता है? उन्होंने कहा, मैंने बेसिकली ऑप्शन साढ़े चार डॉलर में खरीदे थे। जब प्राइस एक डॉलर तक कम हो गई तो मुझे पता चला कि अगर मैंने बीस हजार और खरीदे तो मुझे बैलेंस बनाए रखने के लिए बस पौने तीन पर वापस जाना होगा। इसलिए मैं बैंक गया और दस हजार डॉलर उधार लिए।
रिस्क का सम्मान केवल ट्रेडिंग का मामला नहीं है, यह किसी भी प्रकार के बिजनेस डिसीजन पर भी लागू होता है। मैंने एक बार एक फर्म के लिए काम किया था जहां कंपनी के प्रेसिडेंट एक बहुत बड़े कंसर्न ने एक ऑप्शन ट्रेडर को काम पर रखा था जो जीनियस था लेकिन स्टेबल नहीं था। एक दिन ऑप्शन ट्रेडर गायब हो गया, जिससे फर्म घाटे की पोजीशन में चली गई। प्रेसिडेंट कोई ट्रेडर नहीं थे और उन्होंने मेरी सलाह मांगी, लैरी, तुम्हें क्या लगता है मुझे क्या करना चाहिए? मैंने उनसे कहा, बस पोजीशन से हट जाओ। इसके बजाय उन्होंने ट्रेडिंग जारी रखने का फैसला किया। लॉस थोड़ा और बढ़ गया, लेकिन फिर market वापस आया और उन्होंने थोड़े से प्रॉफिट पर पोजीशन लिक्विडेट कर दी। इस घटना के बाद मैंने उसी फर्म में काम करने वाले एक दोस्त से कहा, बॉब, हमें दूसरी नौकरी ढूंढनी होगी। क्यों? उसने पूछा। मैंने आंसर दिया, हम एक ऐसे कंसर्न के लिए काम करते हैं जिसने हाल ही में खुद को एक माइन फील्ड के बीच में पाया है और उसने जो किया वह अपनी आंखें बंद करना और उसमें से चलना है। अब वह सोचता है कि जब भी आप किसी माइन फील्ड के बीच में हो तो उचित तकनीक यही है कि अपनी आंखें बंद कर लें और आगे बढ़ जाएं। एक वर्ष से भी कम टाइम के बाद इसी कंसर्न को ऑप्शन में एक huge delta neutral spread position को लिक्विडेट करना पड़ा। बाहर निकलने के बजाय उसने एक टाइम में एक पैर से बाहर निकलने का फैसला किया। जब तक उसने उस पोजीशन को लिक्विडेट करना फिनिश किया तब तक वह कंपनी की सारी कैपिटल खर्च कर चुका था। रिस्क कंट्रोल के एरर्स के अलावा लोग ट्रेडिंग में पैसा क्यों खो देते हैं? कभी कभी क्योंकि उनका ट्रेडिंग स्टैटिस्टिकली अप्रोच के बजाय पर्सनल पूर्वाग्रह पर आधारित होता है। For example, Wall Street Week पर एक रेगुलर पैनलिस्ट है जो लगभग पैंसठ या सत्तर वर्ष का है। एक दिन शो में उन्होंने कहा कि उनके पिता ने उन्हें जो सबक सिखाया था वह था, बॉन्ड आपके पोर्टफोलियो की आधारशिला है, उस बारे में सोचना। जब से यह आदमी पहली बार बिजनेस में आया है उसने हर साठ साल में केवल एक बार इंटरेस्ट रेट्स में डिक्लाइन देखी है। जाहिर है बॉन्ड्स नाम का अर्थ उसके लिए रियलिटी से कहीं अधिक है। तो अभी आपने इस बुक के सेक्शन को सुना। अगर आपको मेरा यह प्रयास पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कम से कम चार दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पर शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। Hindi Audiobook dot com. आपका दिन शुभ हो।